हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे चैनल GDC eTUTOR में। जैसा कि आपको पता है, डी फार्मेसी का Exit Exam होने वाला था और Exit Exam को लेकर के पीसीआई और एनबीएमएस की तरफ से काफ़ी दिनों से बहुत घालमेल और रिस्पांस देखने को ही नहीं मिल रहा है। उसी के रिगार्डिंग एनबीएमएस की तरफ से एक और नोटिस आई है जिसमें एनबीएमएस हर साल अपने अंडर कराए जाने वाले सभी एग्जाम का कैलेंडर जारी करता है, जिसमें हमको ये देखने को मिला है कि Exit Exam से रिलेटेड कोई भी अपडेट नहीं आ रही है, क्योंकि बच्चों का समय भी बहुत खराब हो रहा है और बच्चे परेशान भी हो रहे हैं। अगर Exit Exam कराना है तो भी बता दें, नहीं कराना है तो भी ऑफिशियली बता दें, क्योंकि यहाँ पे टाइम के साथ साथ उनका पैसा भी फंसा हुआ है। उनसठ सौ रुपये जो फीस थी वो अभी तक रिफंड भी नहीं हुई है। ऐसे बहुत से कंफ्यूजन है, ऐसे बहुत से डाउट हैं जो कि बच्चों के मन में है। उसी के रिगार्डिंग ये वीडियो होगा, आपका सारा डाउट भी क्लियर करेंगे और Exit Exam होगा कि नहीं उसको भी बताएँगे, और होगा तो कब तक होने के चांसेस है उसको भी यहाँ पे हम क्लियर करने वाले हैं। तो पूरे वीडियो में लास्ट तक जरूर बने रहिएगा ताकि कोई भी इंफॉर्मेशन मिस ना होने पाए। जी हाँ, एनबीएमएस जो कि आपका एग्जामिनेशन बॉडी है, किसका, Exit Exam 2025-24 का जो भी कह सकते हो, ठीक है, उसके ऑफिशियल वेबसाइट पे जाओगे तो कुछ नोटिस आया हुआ है। उस नोटिस में क्या कुछ बात की गई है उससे आपका क्लियर हो जाएगा कि Exit Exam का क्या यहाँ पे डेट हो सकता है, ठीक है। <clears throat> ऑफिशियल ये साइट है, यहाँ पे आओगे, यहाँ पे पब्लिक नोटिस वाले में व्यू ऑल पे आप क्लिक करोगे ना तो यहाँ पे देख सकते हो अलग-अलग डे पे अलग-अलग चीजों से रिलेटेड नोटिस आई हुई है। यहाँ पे अगर आप 27 तारीख को एक नोटिस आई जिसमें क्या है, schedule for forthcoming NBEMS examination, यानी कि भविष्य में जो जो भी एनबीएमएस के द्वारा एग्जाम होने वाले हैं उसका शेड्यूल, कौन सा एग्जाम कब कब होगा, किस महीने में होगा, उससे रिलेटेड <clears throat> ये पीडीएफ ये शेड्यूल होने वाला है। इस पे क्लिक करोगे ना तो इसका जो ऑफिशियल पीडीएफ है वो खुल करके आएगा, जिसमें देख लेते हैं जो जो एनबीएमएस एग्जाम कराता है सभी चीजों का शेड्यूल यहाँ पे देखने को मिलेगा, ठीक है। क्या क्या है यहाँ पे देख सकते हो नोटिस में, schedule for forthcoming NBEMS examination. NBEMS has already notified that the information bulletin and schedule for conduct of FMG December 2024 and NBEMS Diploma Final Theory Exam December 24. NBEMS shall also be conducting the following examination as per the tentative calendar mentioned below until the further update. Yeah, NBEMS अलग-अलग टाइप के एग्जाम कराता है, एनबीएमएस वालों को कराता है, अलग-अलग चीज़ों का कराता है एग्जाम। तो उनके एग्जाम का कुछ तो दिसंबर में हो ही गया था या नोटिस दे ही गई थी। उसके साथ साथ ये जो बिलो मेंशन्ड एग्जाम है उसका भी यहाँ पे टेंटेटिव डेट बताया दिया गया है। इसमें कुछ अपडेट होगा तो वो अलग है, लेकिन टेंटेटिव डेट जैसे यहाँ पे फॉरेन डेंटल स्क्रीनिंग टेस्ट, ये बीडीएस ग्रेजुएट के लिए 12 जनवरी 2025 को एग्जाम होगा, है ना। Formative assessment test for F F N B course 2023 admission session वालों का, ये भी 12 जनवरी 2025 को होगा। DNB broad speciality final practice exam अक्टूबर 2024, ये आपका जनवरी फरवरी 2025 में होने वाला है। ऐसे कर करके देख सकते हो नीट एमडीएस 2025 का एग्जाम, NBEMS diploma final practice exam ये फरवरी मार्च में है ना। <clears throat> अब डिप्लोमा फाइनल प्रैक्टिस, ये आपका डिप्लोमा इन फार्मेसी नहीं है, ये ध्यान देना। एफडीएसटी 2024 for MDS and PG diploma graduate, ये 9 फरवरी 2025 को होगा। फेलोशिप एंट्रेंस टेस्ट ये आपका 16 फरवरी 2025 को होगा। TNB post diploma centralise entrance test PD set 2025 ये आपका 23 फरवरी को होगा। एफएनबी का Exit Exam मार्च अप्रैल 2025 को होगा, है ना। Super speciality final practical exam ये भी आपका मार्च अप्रैल में होगा। नीट एसएस 2024 29 और 30 मार्च 2025 और नीट 25 2000 नीट पीजी है ना 2025, ये अभी जल्दी अनाउंस कर दिया जाएगा। लेकिन आपको पता होगा भविष्य में DPE diploma in pharmacy exit exam का इन्होंने जो डेट दिया था सितंबर से अक्टूबर, जी हाँ सितंबर से अक्टूबर, इनके पिछले जो आपका फोर्थ कमिंग एग्जाम का शेड्यूल था वहां पे सितंबर से अक्टूबर दिया गया, लेकिन इस बार के शेड्यूल में कहीं भी डीपीई का एग्जाम का कोई नोटिस ही नहीं है। अब डिप्लोमा इन फार्मेसी के बच्चों के मन में बहुत सारे सवाल हैं। अब बहुत सारे सवाल है कि हमारा Exit Exam होगा कि नहीं, है ना, Exit Exam होगा कि नहीं। <clears throat> सबसे पहली बात है होगा कि नहीं। देखो हुआ क्या था, पहले आपको पता था Exit Exam का 3 पेपर होना था, 3 दिन होना था, है ना, और 3 दिन आपका कह सकते हो तीनों पेपर में 50% पासिंग मार्क्स चाहिए था। इसका बच्चों ने विरोध किया कोलकाता हाई कोर्ट में। जी हाँ, कोलकाता हाई कोर्ट में यहाँ पे क्या हुआ था, केस भी चला था, जिसमें वहां पे अभी स्टे लगाने की बात की गई थी, है ना, कि Exit Exam पे अभी विचार करके इसके paper pattern को थोड़ा सा सुधार करके फिर आपको लाने की आवश्यकता है, ऐसा बोला था कोर्ट ने। तो वहां पे क्या था, एनबीएमएस ने या पीसीआई ने ये बोला था कि अभी स्थगित किया गया है, है ना, अभी Exit Exam के डेट को स्थगित किया गया, ध्यान देना डेट को स्थगित किया गया था, Exit Exam को स्थगित नहीं किया गया था। ये नोटिस में आपका क्लियर था, पहले ही हमने बता दिया था, डेट स्थगित है। अब Exit Exam क्या है, ऑफिशियल गैजेट में है। जी हाँ, आपके गवर्नमेंट, अगर भारत सरकार के, इंडियन गवर्नमेंट के ऑफिशियल गैजेट की बात कर लेना, ऑफिशियल जो आपका गैजेट होता है उसमें अगर कोई चीज निकल जाती है तो वो तो होनी होनी। तो वहां पे Exit Exam पूरा के तरीके से अच्छे से प्रस्तावित है, वहां पे Exit Exam होने का पूरा पूरा प्लानिंग है। <clears throat> अब paper pattern सही से डिसाइड नहीं हो पा रहा है, डेट टाइमिंग डिसाइड नहीं हो पा रही है, और भी बहुत सी चीजें हैं, कोर्ट में केसेस वगैरह हैं, तो आपको पता ही होगा अदर जितने भी एग्जाम होते हैं एसएससी वगैरह के, कोर्ट में केसेस वगैरह चलते हैं, तो लंबी लंबी आपको इंतजार करना पड़ता है, डेट्स आती हैं, ठीक है। तो उस कंडीशन में सेम चीज आपके Exit Exam के साथ होने लग रही है, तो वहां पे भी आपका Exit Exam की डेट नहीं आ रही है। अब सवाल यह है कि होगा कि नहीं, तो भैया ये तो कंफर्म है कि Exit Exam होगा, अब आपके लिए बहुत से लोगों के लिए अच्छी भी खबर होगी, बुरे भी खबर होगी, है ना, कि Exit Exam होगा कि नहीं, लेकिन ऑफिशियल गैजेट में तो होना है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि Exit Exam कराया क्यों नहीं जा रहा है, Exit Exam की डेट क्यों नहीं दी जा रही है। अब अगर अगर हम बात करते हैं, अगर डेट मिल जाए बच्चों को तो उनका एक प्रिपरेशन जो रुका हुआ था वो प्रिपरेशन स्टार्ट हो जाएगा। और रही बात जो उनसठ सौ रुपये फीस है, अगर नहीं कराया जाएगा तो वो कब रिफंड होगी, कैसे रिफंड होगी, उसका भी प्रोसेस ये लोग नहीं बता पा रहे हैं, न पीसीआई बता पा रहा है, न एनबीएमएस बता पा रहा है। और अगर कराना भी है तो जल्द से जल्द डेट, जल्दी इसकी क्या दे दे, डेट दे दे, क्योंकि अगर जब तक डेट नहीं आएगी आपका मोटिवेशन नहीं होगा और डिप्रेशन में आप रहोगे कि कब होगा, क्योंकि टाइम बीतता जा रहा है, समय रुक ही नहीं रहा है, है ना। तो उस कंडीशन में आपका रजिस्ट्रेशन नहीं हो पा रहा है, और रजिस्ट्रेशन नहीं हो पाएगा तो आपका डिप्लोमा की जो डिग्री है वो फिर किस काम की है, है ना। जब रजिस्ट्रेशन नहीं होगा हम कोई प्रैक्टिस नहीं कर पाएंगे, कहीं जॉब नहीं कर पाएंगे, बिना डिग्री के, बिना रजिस्ट्रेशन के कोई फॉर्म भी नहीं भर सकते। रिसेंट में जितने भी फार्मासिस्ट के एग्जाम वगैरह आए हैं, अगर आपका Exit Exam हो गया रहता, उसका कह सकते हो रिजल्ट आ गया रहता, तो अब तक आप कोई फॉर्म अप्लाई करके तैयारी कर रहे होते। तो ये सभी हमारे बच्चों को, सभी को दिक्कत का सामना करना पड़ रहा है। फिलहाल हम यही उम्मीद करेंगे कि जल्दी से जल्दी हो। अब बात ये आती है कि कब होगा। देखो अभी रिसेंट में पीसीआई की जवाबदेही है मेन हमारा, अगर बात करते हैं Exit Exam को प्रपोज करने का किसका है, फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया का। तो फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया अभी तक तो जीपैट के फेलोशिप से रिलेटेड इशू को फेस कर रहा था और इस इशू को इन्होंने क्लियर कर दिया है। अभी हाल ही में कुछ दिन पहले जीपैट की फेलोशिप के इशू को क्लियर कर दिया गया है। अब इनके पास जो अगला इशू आ रहा है वो है Exit Exam. तो भैया मोस्ट प्रोबेबली आपके Exit Exam की जो paper pattern है, जी हाँ, उसके paper pattern की प्लानिंग चल रही है और paper pattern के बाद आपका जो भी कह सकते हो सूटेबल paper pattern होगा, ऑल इंडिया के जितने भी बोर्ड है उनके लिए सूटेबल होगा, उनके बच्चों के लिए सूटेबल होगा और एक सूटेबल डेट निर्धारित करके जल्दी से जल्दी, मतलब इस दिसंबर के, इस दिसंबर के मिड में, अगर हम बात करते हैं मिड दिसंबर में, इसके नोटिस आने के चांसेस हैं कि कब होगा Exit Exam, कैसे कराएंगे, क्या paper pattern होगा, क्या कुछ यहाँ पे कह सकते हो क्राइटेरिया फॉलो करवाएंगे, ये सारी चीजों से रिलेटेड यहाँ पे नोटिस आएगी, जल्दी आएगी। बस आप एनबीएमएस की साइट को चेक करते रहिए, चैनल्स को चेक करते रहिए, जरूर से जरूर आपकी सारी चीजें सॉल्व करके यहाँ पे जल्दी से जल्दी आने वाली है। साथ ही साथ आपको बता दें कि जो Exit Exam की बच्चे तैयारी कर रहे हैं, उनके तैयारी के लिए जो जिस चैनल पे आप वीडियो देख रहे हो ना, इसी यूट्यूब चैनल पे आपको Exit Exam से रिलेटेड फ्री कंटेंट मिल जाएंगे, है ना। डिस्क्रिप्शन में बुक्स वगैरह के भी लिंक है, उसको भी लगा दूंगा, है ना। यहाँ पे देखो GDC eTUTOR YouTube हमारा जो चैनल है, इस पे Exit Exam से रिलेटेड आपको प्लेलिस्ट में दिखा देता हूँ। अगर आप पढ़ाई करना चाह रहे हो, Exit Exam होगा तो उस दौरान काम आएगा आपका, है ना। <clears throat> एचएपी का Exit Exam से रिलेटेड प्लेलिस्ट है, कोग्नोसी का प्लेलिस्ट है, कोलोजी का प्लेलिस्ट है, बायोकेमिस्ट्री का प्लेलिस्ट है, स्टैटिस्टिक्स की पूरी कंप्लीट सिलेबस की प्लेलिस्ट है, हॉस्पिटल की प्लेलिस्ट है, थेरेपेटिक्स की प्लेलिस्ट है। ये लॉ एंड एथिक्स हुआ, सारे के सारे सब्जेक्ट आ रहे हैं ना Exit Exam में, है ना। Exit Exam से रिलेटेड हर एक अपडेट की प्लेलिस्ट है, है ना। उसके साथ साथ Exit Exam का श्योर शॉट, ये, ये प्लेलिस्ट का लिंक मैं लगा दूंगा डिस्क्रिप्शन में या लास्ट में लगा दूंगा। ये तो Exit Exam के पूरे सिलेबस को कवर कर दिया गया है, जितना ही ग्यारह सब्जेक्ट आ रहा है। तो इन सभी सब्जेक्ट को देखिए, इस चीज को देखिए, और आपका क्या राय है, आपका क्या विचार है Exit Exam से रिलेटेड, आपका क्या जो भी पॉइंट ऑफ व्यू है या जो भी आपके बात है वो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हो। I hope video helpful रहा होगा। वीडियो अपने सभी दोस्तों को जरूर शेयर करें। यहाँ पे बनी हुई प्लेलिस्ट को विजिट करिए। मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, have a good day, all the very best.